PCS current news में अभी की खबर है, भारत का पहला वैश्विक उत्कृष्टता केंद्र। हाल ही में भारतीय प्रबंधन संस्थान बैंगलोर ने फ्लोरिंट्री एडवाइजर्स प्राइवेट लिमिटेड के कार्यकारी अध्यक्ष के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है। इसके तहत आईआईएम बैंगलोर परिसर में निजी इक्विटी और Venture Capital पर देश का पहला वैश्विक उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा। बता दें कि इस केंद्र का नाम निवेश बैंकर टोनी जेम्स के नाम पर रखा जाएगा। इस केंद्र का लक्ष्य निजी इक्विटी और उद्यम पूंजी से संबंधित सभी मामलों में अनुसंधान के लिए एक वैश्विक विचार नेता बनना है। गौरतलब है कि इसका उद्देश्य एक ऐसा पारिस्थितिकी तंत्र बनाना है जिसमें शिक्षाविद, व्यवसायी और नियामक विश्व स्तरीय निजी इक्विटी और उद्यम पूंजी प्रतिभा को विकसित करने और पोषित करने के लिए सहयोग करते हैं। यह अपनी तरह का पहला केंद्र है जिसमें अत्याधुनिक शोध, शिक्षा और उद्योग सहयोग के लिए एक केंद्र के रूप में काम करेगा। चलिए अब जानते हैं भारतीय प्रबंधन संस्थान बैंगलोर के बारे में। भारतीय प्रबंधन संस्थान बैंगलोर एशिया में प्रबंधन का एक अग्रणी स्नातक विद्यालय है। 2017 के आईआईएम अधिनियम के तहत IIM-B एक राष्ट्रीय महत्व का संस्थान है। इसकी स्थापना साल 1973 में की गई थी। इसमें 108 पूर्णकालिक संकाय सदस्य, विभिन्न डिग्री प्रदान करने वाले कार्यक्रमों में लगभग 1200 छात्र और लगभग 5000 वार्षिक कार्यकारी शिक्षा प्रतिभागी हैं। IIMB में एक मजबूत स्टार्टअप इकोसिस्टम भी है, जिसे NS Raghavan centre for entrepreneurship जैसी पहलों का समर्थन प्राप्त है। अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। भारतीय प्रबंधन संस्थान बैंगलोर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसकी स्थापना साल उन्नीस सौ तिरासी में की गई थी। दो, 2017 के आईआईएम अधिनियम के तहत IIMB एक राष्ट्रीय महत्व का संस्थान है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।